हेलो फ्रेंड, आज मैंने कुछ पत्थर स्टोन के ऊपर कलर करके DIY किया हुआ है। तो आप देखिए ये पेंटिंग और मेरी DIY कैसी है। ये आप, ये मैंने जो पिक डाली है वो देख के आप समझ गए होंगे मैंने क्या किया। ये देखिए, इस टाइप के मेरे पास कुछ पत्थर मिले थे, तो मैंने इसके ऊपर बेस पर पहले वाइट पेंटिंग कर ली, फिर उसके ऊपर ऑरेंज कलर कर दिया है चार स्टोन के पत्थर के ऊपर, एक बड़े वाले के ऊपर मैंने ब्लैक कलर कर दिया है। वैसे मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी तो नहीं है और फिर भी मुझे अच्छा लगता है करना, तो मैंने सोचा चलो मैं भी कुछ बना के आपको दिखा देती हूँ। अगर आपकी ड्राइंग अच्छी है तो आप ये मेरा आइडिया लेके आप इससे भी अच्छा बना लीजिएगा। तो ये मैंने सारे स्टोन पे ऑरेंज कर दिया है और ये बड़े वाले के ऊपर मैंने शिवलिंग बना दिया है। ये देखिए, अभी रेड कलर बीच में लगा दे रही हूँ मैं, तो ये लगा दिया है। अब इसके ऊपर मैंने गणेश जी के अलग-अलग स्केच बना दिए हैं। तो ये देखिए, मैंने एक कोशिश करी है बनाने की। अब आप देखिए, ये अलग-अलग मैंने चार, चार पत्थर के ऊपर मैंने अलग-अलग बना दिए हैं। अब इसको एक बड़ा पत्थर मिल गया था मुझे, ये देखिए इसकी हाइट भी नहीं है और एकदम प्लेन है। तो मुझे अच्छा लगा कि मैं सारे जितनी चीज़ें मैंने बनाई हैं यहाँ गणपति और शिवलिंग, इसके ऊपर मैं चिपका देती हूँ ग्लू से। ये देखिए थोड़ा सा तिरछा लग रहा है, ठीक है, मैं इसको सीधा कर दूँगी अभी बीच में। तो ऐसे करके मैं चारों गणेश जी को जो मैंने बनाए हैं अलग-अलग ड्राइंग करके, वो इसके ऊपर मैं चिपका दे रही हूँ। अब इसके बेस के ऊपर भी मैंने रेड कलर में हल्का सा ब्लैक मिला के पूरी पेंटिंग कर दी है। तो आप देखिए ये कलर हो जाता है इसका बेस का, ये देखिए, है ना। ग्रीन भी शायद करते तो अच्छा लगता, तो मगर मैंने किनारे किनारे, फिर मुझे ध्यान आया तो मैंने किनारे किनारे ग्रीन कर दिया, फिर उसके ऊपर वाइट कर दिया है, फिर हल्का सा रेड कर दिया है। इस तरीके से करके मैंने ये वाला एक DIY मेरा तैयार हो गया। आप इसको कहीं भी रख सकते हैं। देखिए अच्छा लग रहा है कि नहीं। फिर मेरे कुछ स्टोन और पड़े थे तो फिर मैंने ये इसके लिए भी ट्राई किया। ये देखिए मैं कुछ कोशिश कर रही हूँ बनाने की। इस पर मैंने स्काई ब्लू किया है और ये एक थोड़ा सा दरवाजे का शेप, डोर का शेप दे रही हूँ और अगल-बगल खिड़की का दे दूँगी। तो ये देखिए ये मैं बना रही हूँ ये। फिर इसके बाद मैंने एक यहाँ एक ट्री बनाने की कोशिश की है, ये ट्री बना दी है साइड में, ये बना दिया मैंने।
तो बस एक कोशिश है मेरी, आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और ये रेड कलर से मैंने फ्लावर जैसा बना दिया है। और उसके बाद मैंने फिर इसी के ऊपर हल्का सा वाइट कलर ले लिया है ब्रश के ऊपर, और उसके ऊपर फिर से मैंने लगा दिया तो कहीं कहीं पिंक और फिर कहीं कहीं रेड दिखाई दे रहा, तो अच्छा लग रहा, ट्री का शेप अच्छा लग रहा। उसके बाद फिर मैंने ग्रीन कलर लेके कहीं कहीं थोड़ी थोड़ी मैंने लीफ बना दी है बीच में, बना दी। ये देखिए। और इसके ऊपर अगर वार्निश कर देते हैं तो ये पत्थर सालों साल चलते हैं, क्योंकि मैंने कुछ स्टोन पेंटिंग बनाई है, वो मेरी कम से कम सात आठ साल से चल रही है। अगले वीडियो में मैं उसका आपको बनी हुई पेंटिंग दिखाऊँगी, वो मैंने कम से कम आठ साल पहले बनाई हुई थी। ये देखिए, ये पहले से मैंने बना ली थी, ये दोनों मैंने पहले से बना ली थी, बस वार्निश कर दिया है आपके सामने इसके ऊपर। तो ये दोनों भी कैसी लगी, मेरी पेंटिंग कैसी लगी, मेरी DIY कैसा लगा, कमेंट ज़रूर करिएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब।